अगर आप इंडिया में रहते हो और paragliding करना चाहते हो तो बेस्ट एक्सपीरियंस जो है मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे हो सकता है। इंडिया में बेसिकली मैंने दो जगह कई बार paragliding की है। पहली जगह खजियार Himachal प्रदेश और दूसरी जगह Bir Billing Himachal प्रदेश। अब मैं पहले आपको बताऊंगा इसमें क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, एंड में सब कुछ बताऊंगा। देखो paragliding में सबसे इंपॉर्टेंट है आपका टेक ऑफ। ये बहुत ज़्यादा रिस्की चीज़ है क्योंकि इसमें मैंने कई लोगों को गिरते हुए देखा हुआ है, उनके इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से फॉलो करना होता है। जैसे यहाँ पे इन्होंने मेरे को टेक ऑफ के लिए किसी स्पीड में भागने के लिए बोला और मेरे से नहीं हो पाया तो उसने रोक दिया। ये बंदा एक्सपीरियंस था, लेकिन मेरे सामने सच में कई लोग गिरे हैं नीचे और काफ़ी इंजरीज हो जाती हैं। अगर आपको डर लगता है तो आपको ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप अगर गिर गए, वहाँ पे लोग झाड़ियों वगैरह में गिर रहे थे और बिल्कुल नीचे खाई होती है तो आपको काफ़ी ज़्यादा लग सकती है और लगती भी है, ज़्यादा मीडिया में नहीं आता। ये सब कुछ देखते हैं, आपका विंड का देखते हैं असर, सारा कुछ देखते हैं, मौसम देखते हैं। अब ये देखो टेक ऑफ करना है, जब आपको स्पीड से भागना है, सबसे पहले आपने जंप नहीं करना, बैठना नहीं, आपको सीधा भागते रहना है। एक काइट की तरह आपको ये उठा लेगा। एक बार जब अच्छे से आपकी टेक ऑफ हो गई तो कोई दिक्कत नहीं है इतनी ज़्यादा, ये सब कुछ हैंडल कर लेंगे क्योंकि पायलट ने ही सब कुछ करना है। आपने उसके इंस्ट्रक्शंस को अब कोई इतना फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, बस बैठे रहो आराम से, इंजॉय करो और डरते हो तो चुप रहो क्योंकि अब आप कुछ नहीं कर सकते हो। बस टेक ऑफ जो है मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा रिस्की चीज़ है जो आपको बड़ी ध्यान से करना है, क्योंकि इसमें आपको बहुत ज़्यादा लग सकती है, बड़े ज़्यादा इंसिडेंसेस होते हैं, वो न्यूज़ में नहीं आते या जो भी है। तो इसके आगे मैं बताता हूँ इसका पूरा प्रोसीजर क्या होता है। जो paragliding है बेसिकली मैं आपको बताऊंगा Bir Billing में बहुत अच्छी होती है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, खजियार से भी ज़्यादा अच्छा, जिसने 25 मिनट से लेकर 30 मिनट paragliding हमें करवाई थी। अब यहाँ पे क्या हो रहा था मैं आपको बता रहा हूँ आप कैसे जा सकते हो। ये Himachal में पड़ता है, पंजाब वालों को भी पास पड़ता है, जम्मू वालों को भी पास पड़ता है अगर वो paragliding करना चाहते हैं तो। आपको क्या करना है, आपको सीधा Bir Billing में चले जाना है, जो एक हिल स्टेशन टाइप है। आपको सीधा वहाँ पे चढ़ाई सी आती है बैजनाथ के आगे जाके, तो आपको लेफ्ट से वहाँ से ऊपर चले जाना है। आपको पता चल जाएगा रोड साइंस अच्छे हैं, रोड अच्छी है, सब कुछ। ऊपर जाओगे आप किसी भी होटल में चेक इन कर लो, जो सबसे सिंपल प्रोसेस है। होटल में चेक इन करके उनको बोलो हमने paragliding करनी है, वो आपको वहीं से अपनी गाड़ी अरेंज कर देंगे, क्योंकि अपनी गाड़ी में मेरे हिसाब से आपको ऊपर स्पॉट तक नहीं जाना चाहिए। ऊपर का जो रास्ता इतना अच्छा नहीं है, छोटी गल छोटी रोड है और रिस्क भी हो सकता है। जो नीचे मेन Bir Billing के पॉइंट से वो थोड़ी दूर है, जहाँ पे आपको कोई 40 मिनट से एक घंटा लग जाएगा जाने में। तो प्लीज़ आप उनकी गाड़ी में ही जाओ, वो सारा पैकेज इंक्लूडेड होता है। जिस टाइम पे हम गए थे हमने 2300 में किया था, वो आज से 2 साल पहले की बात है। और आज के टाइम पे मुझे लगता है ये कॉस्ट कोई 2500 से 3000 के बीच में होगी, बट ये वर्थ इट है। जब ये आप होटल में होगे तो होटल में वो बंदा आपको एक टाइम देगा, तो आपको वेट करना है, आपने फिर आपको गाड़ी लेने आएगी उनकी। उनके पास ज़्यादातर ऑल्टोज़ वगैरह ही हैं, क्योंकि पहाड़ों पे ज़्यादा वही चलती है, हल्की गाड़ी है तो वही चलती है। तो वो आपको उसी तरह से पूरा का पूरा वहाँ पे ऊपर ले जाएंगे। जब वो पूरा अपने लेके जाएंगे अपने पॉइंट तक, वहाँ पे पायलट आपको जो है वो पूरे का पूरा आपको आपका गियर वगैरह डालेगा, सेफ्टी गियर, वो बहुत ज़रूरी है। और वो अच्छे से ट्रेंड होते हैं, ऐसी बात नहीं है आप बोलो बाहर बड़ी सेफ्टी है यहाँ पे नहीं, वो अच्छे से ट्रेंड होते हैं, कुछ होना होगा तब भी हो जाना है। लेकिन ये बात है, अगर आपको डर लगता है और आप सोच रहे हो कि ऊपर जाके देखेंगे तो वो बहुत बेकार चीज़ हो जाएगी, क्योंकि टेक ऑफ में आपको काफ़ी ज़्यादा इंजरी हो सकती है, तो दिक्कत हो जाएगी वो। तो ये सोच लेना हमेशा कि थोड़ा डर तो लगेगा, अगर डर नहीं लगता तो ये आप ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे जब वो ऊपर लेके जाएगा आपको टेक ऑफ के बाद, जब अगर अच्छे से टेक ऑफ हो गया तो आप अच्छे से साइट सीइंग कर सकते हो। ये आपको एक गोप्रो भी दे देंगे, उसमें इंक्लूडेड होता है ये गोप्रो जो है वो आपके हाथ में दे देंगे, वो उन्होंने बांधा होता है उसको, उसको उन्होंने बांधा होता है, तो गोप्रो आपके हाथ में आ जाएगा, आप अच्छे से वीडियो बना सकते हो।
हाँ तो गोप्रो से आप अच्छे से वीडियोस वगैरह बना सकते हो, ये अच्छे से फासन होता है। गोप्रो के बिना भी पैकेज आता है, लेकिन मेरी सजेशन यही है कि आप प्लीज़ गोप्रो ले लेना, क्योंकि आपको मूवमेंट्स अच्छे से कैप्चर होंगे उसमें। और जेब में कोशिश करना कुछ भी कैरी मत करना, क्योंकि जब आप हाइट पे होते हो तो वो सामान नीचे गिर सकता है, काफ़ी लोगों का मोबाइल नीचे गिर जाता है। इसके बाद जो है ये ऊपर जाके आपको अच्छे से पूरी साइट सीइंग करवाएंगे, अच्छे से घुमाएंगे, प्रोफेशनल लोग हैं। लेकिन दूसरी जो आपको ध्यान रखना है वो आपने ध्यान रखना है लैंडिंग के टाइम पे। लैंडिंग के टाइम पे जो है तब भी बड़े एक्सीडेंट होते हैं, टेक ऑफ से कम होते हैं, लेकिन लैंडिंग पे ध्यान रखना है। जब आपको नीचे लैंड करने के लिए बोला है लेग्स को अपनी 90 डिग्री पे लाओ तो 90 डिग्री पे लानी है, क्योंकि वो अगर नीचे लग गया आप भी गिर सकते हो, वो भी गिर सकते हैं। काफ़ी लोग गिरते हैं, आपने वीडियोस देखी होगी। तो बेसिकली यही मेरा एक्सपीरियंस है। नीचे आपको जहाँ पे लैंड करते हैं वहाँ पर ये आपको वाईफाई, पेन ड्राइव्स हर चीज़ प्रोवाइड कर देंगे, जहाँ पे आप पूरा का पूरा इनसे डेटा ले सकते हो, अपना डेटा लेके आप अपनी मेमोरीज में उसको सेव कर सकते हो। मेरे ख्याल से ये तो वर्थ it है। कोई भी अगर आपको बाकी क्वेश्चन है आप पूछ सकते हो। मैंने ये वीडियो डाली है, ये ऊपर जाके आपको बोलेंगे आपने स्टंट्स करने हैं 360 डिग्री या जो भी है, उसके लिए एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लेते। लेकिन मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको श्योर है कि आप डरोगे नहीं वो तभी करना, क्योंकि ईयर्स में आपके कानों में बहुत प्रेशर होता है जब ये स्टंट्स करवाते हैं, और उस टाइम पे आपको लगेगा कि पैराशूट टूट जाएगा या ये चीज़ कान फट जाएंगे, जो भी है, ऐसा होता कुछ नहीं है। लेकिन वो अगर आपको डर लगता है थोड़ा भी, उसको प्लीज़ ट्राई मत करना स्टंट जो 360 डिग्रीज है या साइड टू साइड है कुछ भी। बाकी आप इसको एंजॉय कर रहे हो, सेफ़ है, दुर्घटना होनी होगी वो कहीं पे भी हो जाएगी। मैंने अपना एक्सपीरियंस डाल लिया जो बिल्कुल रॉ है। बाकी आपको कोई भी क्वेश्चन होगा आप नीचे पूछ सकते हो। खजियार में भी होती है जहाँ पे मैंने की हुई है 2-3 बार, लेकिन मेरे ख्याल से Bir Billing की बेस्ट है, अच्छी जगह है, वहाँ पे आप स्टे भी कर सकते हो, अच्छा हिल स्टेशन है और एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। Thank you. अब यहाँ मैं लैंडिंग की भी वीडियो डाल ही देता हूँ। सबसे पहले ये आपको आगे पीछे मंडराते रहेंगे जैसे एक एयरप्लेन होता है, वहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन देगा, जैसे यहाँ पे टांगे ऊपर करने के लिए बिल्कुल 90 डिग्री पे करनी है, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे पैडिंग होती है। जो वीडियो आपने देखी हो भाई बचाओ मुझे, वो सब ड्रामा है वीडियोस के लिए, कुछ भी नहीं है, बहुत ज़्यादा सेफ़ है। ऐसे ही लोगों ने बदनाम किया हुआ है, ये बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल होते हैं। आप बस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करो।